दिल्ली सबसे बड़ा क्राइम और यूपी। आज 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 आज। और ये बाप रे बाप, ये कौन चैनल पर बैठती है, कौन कश्यप, क्या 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 क्या। हे भगवान, भीख मांगते थे गिरिराज जी एसपी से, मैं कौन करके। हेलो, मैं गिरिराज बोल रहा हूं, मैं रहूं या न रहूं, मैं चला जाऊं। क्या एसपी साहब,
नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities और आपके साथ मैं हूं वसीम। Pappu Yadav का जब कैमरे के सामने बढ़ गया बीपी, Pappu Yadav ने कहा Giriraj Singh मांगा करते थे भीख, एसपी के सामने हाथ जोड़कर मौग हैं। साथ ही साथ यह भी कह रहे हैं कि है हिम्मत तो जो आंकड़े पहले बेगूसराय में मौत के हैं उनमें क्यों नहीं शामिल हुए। सबसे पहले आप पप्पू यादव को सुनिए।
कुंभकर्ण की निंद्रा में कल नींद कैसे खुली आपकी? हत्यारे के खिलाफ बोलने की हिम्मत और औकात क्यों नहीं है? अस्सी मर्डर में गिरिराज जी कहां लप थे? आप भीख मांगते थे गिरिराज जी एसपी से, मैं कौन करके। हेलो, मैं गिरिराज बोल रहा हूं, मैं रहूं या न रहूं, मैं चला जाऊं। क्या एसपी साहब, अपराधी कोई जाति नहीं होता, अपराधी अपराध होता है। और अपराध को संरक्षण देने वाला नेता और अपराध को साथ लेके चलने वाला नेता अपराधी होता है। मैंने एक एक चिन्ह बताया आपको। और यह कहना कि पहली बार ऐसा हुआ बिहार को बदनाम करने के लिए एक साजिश, इस घटना के पीछे जब ना कोई क्राइम है ना पैसा है। और बहुत क्लियर बता दूं, ये साइको नहीं हो सकता। बीजेपी यदि यह कह रही है कि यह साइको है तो दो मोटरसाइकिल पर चार हत्यारे साइको नहीं हो सकते किसी भी कीमत पर। और 30 किलोमीटर चलने वाला व्यक्ति साइको नहीं हो सकता। ये Patna सिटी में चार हत्या दो घंटा तक गोली चला करके किया यह व्यक्ति, एनडीए के सरकार में। टीवी चैनल को पता नहीं चला किसी सोशल मीडिया को आज तक। ये दो घंटा तक Patna सिटी में गोली चली थी, तीन की मौत हुई थी। केंद्रीय मंत्री की मोबाइल की जांच हो, एक्स एमएलसी के मोबाइल की जांच हो, और नंगा करना चाहिए पूरे दुनिया में। आप राजनीति करिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बिहार को तो बदनाम नहीं कीजिए।
और ये बाप रे बाप, ये कौन चैनल पर बैठती है, कौन कश्यप, क्या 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 क्या, हे भगवान, कौन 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 क्या, वो कौन टीवी है हल्ला, कौन टीवी, रिपब्लिक। और रिपब्लिक से पूछ दें कि दिल्ली में आठ घंटा बीजेपी के एमएलए और उसके आदमी कट्टा लेकर के गोली चलाते रहे और दंगा करता रहा। दिल्ली, कर्नाटक में आठ पॉलिटिकल मर्डर हुए। कर्नाटक, दिल्ली सबसे बड़ा क्राइम और यूपी आज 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 है क्राइम बिहार में भी। मैं एक्सेप्ट करता हूं, क्रिमिनल का मन बढ़ा हुआ है। कल बेगूसराय और समस्तीपुर के एक एक क्रिमिनल के घर को बुलडोजर से ढा देना चाहिए था, यह मैं कह रहा हूं। सरकार ने तत्परता नहीं दिखाई, सिर्फ सस्पेंड करके यह सही नहीं है। नीतीश जी, मैं मानता हूं कि यह साजिश है, गहरी साजिश है। मैं मानता हूं कि इसमें एमएलए मंत्रियों की भूमिका है, जो भी मंत्री एमएलए हो, जांच हो। इसको अपराध और अपराधी को जाति कलर नहीं दिया जा सकता। मैं बिल्कुल क्लियर हूं इस मामले में। अपराधी कोई हो, यूपी के गवर्नमेंट के तर्ज पर जैसे ब्राह्मण राजपूत का बाइफर्केशन अपराधी पर किया वैसे नहीं हो सकता। जो लंबी लंबी बात करते हैं गिरिराज सिंह जी, विजय सिन्हा जी, औकात यदि विजय सिन्हा है तो जाकर के अपराध मुक्त करो ना। लखीसराय हिजड़ों की तरह रोते रहे सब दिन, अपराधी से लड़ने की हिम्मत नहीं। आंसू बहाने वाला घड़ियाली, आंसू बहाने वाला गिरिराज सिंह, एसपी से भीख मांगने वाला।
तो आपने सुना पप्पू यादव को, पप्पू यादव किस तरीके से गिरिराज सिंह का पोल खोल रहे हैं और कहते नजर आ रहे हैं कि भीख मांगा करते थे एसपी के सामने हाथ जोड़कर और आज बिहार को बदनाम कर रहे हैं, मौक तक कह दिया है। खैर, live cities के साथ बने रहे, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।